हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी channel healthy life में। दोस्तों, लाल मिर्च हम कई तरीक़ों से अपने व्यंजन में उपयोग करते हैं। हम इसका सूखे और पाउडर के रूप में सीधे सीधा पौधों से तोड़कर पेस्ट के रूप में, इसे बीज से तोड़कर सूखे हल्के कटे हुए रूप में और इसको सूखे फल के रूप में उपयोग करते हैं। लाल मिर्च का उपयोग बड़े पैमाने पर व्यंजनों में स्वाद के लिए किया जाता है और व्यंजनों को मसालेदार बनाने में किया जाता है। इसका उपयोग अचार के मसाले में भी किया जाता है। परंपरागत रूप से भारत में इसका उपयोग सरसों के तेल और अन्य मसालों के साथ तड़का लगाने के लिए भी किया जाता है। यह मसालेदार भारतीय व्यंजनों में पूरक के रूप में परोसी जाती है। कभी-कभी इसका उपयोग एनर्जी ड्रिंक्स और कुछ विशेष कॉकटेल में किया जाता है। लाल मिर्च में कैप्साइसिन नामक घटक होता है जो इस तरह के पेय के लिए प्रयोग किया जाता है। लाल मिर्च में कई प्रकार के पोषण गुण पाए जाते हैं। इसमें vitamin E, vitamin C, vitamin K, vitamin B complex और कैरोटीनॉइड के साथ साथ प्रमुख रूप से फाइबर भी पाया जाता है। इन सभी घटकों के कारण लाल मिर्च हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। तो आज के ये वीडियो में हम लाल मिर्च के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप अभी इस चैनल पर नए हैं तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए और ऑल बटन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं लाल मिर्च के फ़ायदों के साथ। नंबर वन, रक्त कोशिकाएँ बनाने के लिए। दोस्तों, शरीर में आयरन की कमी के कारण एनीमिया और थकान की समस्या होती है। लाल मिर्च में कॉपर और आयरन पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है जो नई रक्त कोशिकाएँ बनाने में मदद करता है। लाल मिर्च में फॉलिक एसिड भी पाया जाता है जो शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण करता है और खून की कमी को दूर करता है। नंबर टू, हृदय रोगों से बचने के लिए। दोस्तों, शरीर में विभिन्न क्रियाओं के संचालन में पोटेशियम नामक खनिज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। लाल मिर्च में पोटेशियम काफ़ी मात्रा में पाया जाता है जो इन कार्यों में सहायक होता है। फोलेट के साथ पर्याप्त पोटेशियम लेने से हृदय रोगों का खतरा कम हो सकता है। लाल मिर्च में राइबोफ्लेविन और नियासिन की भी पर्याप्त मात्रा होती है। नियासिन व्यक्ति के शरीर में अच्छे कोलेस्टेरॉल को बढ़ाता है और हृदय से जुड़ी बीमारियों के खतरे को कम करता है। नंबर थ्री, दर्द से राहत दिलाने के लिए। दोस्तों, ऑस्टियोआर्थराइटिस और डायबिटिक न्यूरोपैथी के कारण होने वाले दर्द को दूर करने में लाल मिर्च बहुत सहायक होती है। यह संवेदी रिसेप्टर को असंवेदनशील बनाता है और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होने के कारण सूजन को कम करने में भी सहायता करता है। भोजन में लाल मिर्च का प्रयोग करने से बहुत फ़ायदा होता है।
नंबर फोर, आंत की बीमारियों से बचने के लिए। दोस्तों, एंटीबैक्टीरियल एवं एंटीफंगल गुणों से युक्त होने के कारण लाल मिर्च का उपयोग खाद्य संरक्षक के रूप में किया जाता है। लाल मिर्च में मौजूद कैप्साइसिन एच पाइलोन नामक बैक्टीरिया को नष्ट करता है और आंत में सूजन होने की समस्या से बचाता है, इसलिए आंत्र रोगों से बचने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। नंबर फाइव, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। दोस्तों, गहरे लाल रंग के मिर्च में उच्च मात्रा में प्रोविटामिन एवं बीटा कैरोटीन पाया जाता है। प्रतिदिन लगभग दो चम्मच लाल मिर्च का सेवन करने से लगभग छः प्रतिशत विटामिन सी मिलता है। इसके अलावा लाल मिर्च में विटामिन ए भी पाया जाता है, जो मूत्रमार्ग, आंत्रमार्ग एवं श्वसन मार्ग को स्वस्थ रखने में मदद करता है। विटामिन ए को एंटी इन्फेक्शन विटामिन के नाम से भी जाना जाता है, जो संक्रमण से बचाने में मदद करता है। नंबर सिक्स, आँखों के लिए फ़ायदे। दोस्तों, एक रिसर्च में पाया गया है कि प्रतिदिन एक चम्मच लाल मिर्च का सेवन करने से आँखें स्वस्थ रहती है। लाल मिर्च में विटामिन ए पाया जाता है, जो आँखों की रोशनी को बेहतर करने में मदद करता है और रात में आँखों से न दिखने की समस्या को भी दूर करता है। नंबर सेवन, कैंसर से बचने के लिए। दोस्तों, एक अध्ययन में पाया गया है कि लाल मिर्च ल्यूकेमिया और कैंसर की कोशिकाओं को खत्म करने में मदद करता है। हल्दी की तरह करी बनाते समय इसमें लाल मिर्च का प्रयोग करने से वह ट्यूमर एवं कैंसर को बढ़ने से रोकती है। इसके अलावा यह स्तन कैंसर को भी बढ़ने से रोकने में मदद करती है। नंबर एट, अल्सर से बचने के लिए। दोस्तों, पेट के बैक्टीरिया को नष्ट करने में लाल मिर्च वास्तव में बहुत फ़ायदेमंद होता है। यह पेट में कोशिकाओं की लाइनिंग को उत्तेजित करता है और बफरिंग जूस का स्राव करता है, जिसके परिणाम स्वरूप पेट के अल्सर से बचाव होता है। पेट के अल्सर के लक्षणों को कम करने में भी यह बहुत ही सहायक होता है। नंबर टेन, वजन घटाने के लिए। दोस्तों, मोटापा एक गंभीर समस्या है जिसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। नियमित रूप से भोजन में लाल मिर्च या लाल मिर्च पाउडर का प्रयोग करने से अधिक भोजन करने की इच्छा घटती है और मेटाबॉलिज्म भी बढ़ता है। लाल मिर्च का सेवन करने के बाद शरीर में गर्मी आती है, जिससे एनर्जी बढ़ती है और अतिरिक्त कैलोरी घटती है। इसलिए शरीर का वजन घटाने के लिए लाल मिर्च बहुत फ़ायदेमंद है। नंबर ट्वेल्व, लंबी उम्र के लिए। दोस्तों, विभिन्न अध्ययनों में यह पाया गया है कि 30 साल की उम्र के बाद प्रतिदिन कम से कम पाँच से छः बार भोजन में लाल मिर्च का प्रयोग करने से व्यक्ति की आयु लंबी होती है। जो लोग प्रतिदिन लाल मिर्च का सेवन नहीं करते हैं, उनकी अपेक्षा प्रतिदिन लाल मिर्च का सेवन करने वाले लोगों में मृत्यु दर कमी पाई जाती है, क्योंकि यह खून में आई जी एफ वन नामक एंटी एजिंग हार्मोन के स्तर को बढ़ाता है।
दोस्तों, लाल मिर्च के फ़ायदे जानने के साथ साथ लाल मिर्च के नुकसान या उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी जानना उतना ही ज़रूरी है, तो आइए उसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, Red Chilli यानी कि लाल मिर्च में कैप्साइसिन होता है जो अधिक मसालेदार प्रकृति का होता है। लाल मिर्च का सेवन करने से मुंह, जीभ और गले में जलन की समस्या हो सकती है। लाल मिर्च में पाए जाने वाला कैप्साइसिन मुख गुहा, गले और पेट के संपर्क में आने से सूजन और जलन पैदा कर सकता है। यदि हाथ में लाल मिर्च लगा हो तो उसे हाथ से आंखों को नहीं छूना चाहिए, अन्यथा आंख में जलन हो सकती है और आंख लाल भी हो सकती है। लाल मिर्च में कुछ ऐसा रसायन होता है जिसके कारण पेट, लीवर और कोलन कैंसर की समस्या हो सकती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको लाल मिर्च के फ़ायदे और उसके नुकसान के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.